नमस्कार साथियों, जिनमें मैं आपको लगभग तीन नियम बता चुका था। अब आप लोगों को एक अंतिम नियम और बताने जा रहा हूं, नियम नंबर चार। उस नियम नंबर चार के अंतर्गत आप लोगों को क्या ध्यान में रखना है, उस नियम नंबर चार में आपको सबसे महत्वपूर्ण बात यह ध्यान में रखनी है कि यदि आप लोगों के सामने अनुस्वार वाला कोई वर्ण आता है और यदि आप लोगों के सामने अनुनासिक वाला कोई वर्ण आता है, ये दोनों वर्ण आप लोग ध्यान से समझेंगे, अनुस्वार और अनुनासिक वाला वर्ण। अनुस्वार आप लोग सब जानते हैं कि अयोगवाह होता है, अनुनासिक वो वर्ण होते हैं जिन्हें नाक से और मुंह से बोले जाते हैं। तो अनुस्वार वर्ण हमेशा ध्यान रखिएगा आप, लगभग लगभग 90% अगर आप प्रश्न देखेंगे तो अनुस्वार वाला शब्द आपको तत्सम शब्दों के अंतर्गत दिखाई देगा, जबकि अनुनासिक वाला जो शब्द है वो आपको तद्भव शब्दों के अंतर्गत दिखाई देगा। ये दो बातें आपको ध्यान में रखनी है। कौन सी बातें ध्यान में रखनी है कि तत्सम शब्दों में इस अनुस्वार को शामिल किया जाता है, जबकि तद्भव शब्दों में इस अनुनासिक वर्ण को शामिल किया जाता है। जैसे मैंने कल आपके सामने एक एग्जाम्पल दिया था, अंधेरा। क्या दिया था? अंधेरा। और अंधेरे का मैंने क्या लिखा था? अंधकार। अंधेरे का मैंने क्या लिखा था आपके सामने? अंधकार। तो आप लोगों को कल मैंने बताया था कि जो यह अंधकार है यह किस भाषा का है, यह आप लोगों को बताना है कि यह तत्सम का, जबकि अंधेरा शब्द किसका है? तद्भव का। कल हम लोगों ने इस प्रकार से इसकी जानकारी ले ली थी एक एग्जाम्पल के अंतर्गत। अब आप लोगों को क्या बताने जा रहा हूं मैं कि तत्सम और तद्भव शब्दों के नियम तो आपके समझ में आ गए कि कौन से शब्द तत्सम होते हैं और कौन से शब्द तद्भव होते हैं। अब मैं आपके सामने कुछ शब्दों से आप लोगों का परिचय कराने जा रहा हूं, जिनमें आप लोगों को देखना है कि कौन से शब्द तत्सम है और कौन से शब्द तद्भव है। अब आपको इस बात को स्वयं पहचानना है कि किस शब्द के अंतर्गत तत्सम शब्द है और किस शब्द के अंतर्गत कैसे शब्द है, तद्भव शब्द है। इन दोनों जानकारियों को आपको ध्यान से समझना है, क्योंकि मैं आपके सामने जितने भी प्रश्न पेश करूंगा अभी, वो सारे के सारे प्रश्न किसी न किसी परीक्षा के अंतर्गत पूछे गए हैं। आप लोगों को बहुत ही ध्यान से सुनना है और समझना है। जैसे मैं आपके सामने लिख रहा हूं, देखिए मैंने आपके सामने लिखा आम्र, मैंने आपके सामने क्या लिखा? आम्र, और अब मैंने इसके सामने लिखा आम। तो आप लोगों को क्या पता करना है कि इन दोनों शब्दों में से कौन सा शब्द तत्सम है और कौन सा शब्द तद्भव है। तो ध्यान रखिएगा, यहां पर देखो आ जो शब्द है वो तत्सम में भी आता है और तद्भव है। आ जो शब्द है वो तत्सम में भी आता है, तद्भव में भी आता है। लेकिन जो यहां पर यह मृ शब्द दिखाई दे रहा है आपको, मृ, इस मैं के नीचे जो ये रे लगा हुआ है, इस मैं के नीचे जो ये रे लगा हुआ है, ये ध्यान रखिएगा, ये इसकी पहचान है कि यह शब्द कौन सा है, तत्सम है। और जबकि ये आम, ये शब्द किसका है, तद्भव का है। तो आम्र हम लोग संस्कृत में बोलते हैं और संस्कृत का शब्द होने के कारण से इसे किसमें गिना जाएगा, तत्सम में। जबकि आम हम किसमें गिनते हैं, तद्भव में, क्योंकि यह एक हिंदी का शब्द है। आगे देखिए, मैंने आपके सामने लिखा श्रावण, मैंने आपके सामने क्या लिखा, श्रावण। इसको ध्यान, मैंने आपके सामने क्या लिख दिया, श्रावण, और इसी के सामने मैंने लिख दिया एक शब्द सावन, सावन। अब आप लोगों को मैंने ये शब्द दे दिए। अब मैंने कहा कि इसमें पहचानिए आप कि कौन सा शब्द तत्सम है और कौन सा शब्द तद्भव है। तो आप लोग कैसे पहचानेंगे बताइए। आप लोग सब जानते हैं कि यहां पर जो ये श्रेय दे रखा है, श्रेय, ये हमारे नियम नंबर एक में आ रहा है। क्या नियम नंबर एक था? मैंने आपको बताया था कि यदि हमारे संयुक्ताक्षरों में से त्रय या छह या ज्ञ और या श्रेय, ये अगर चारों शब्द आपको कहीं भी किसी भी शब्द में दिखाई दे तो वहां पर आपको निसंकोच क्या सही कर देना है, तत्सम शब्द सही कर देना है। तो यहां तो इसकी पहचान हमें मिली गई, क्या मिल गई कि सर यहां पर हमें क्या मिल गया, श्रेय मिल गया। और यहां पर क्या है, सावन है, यहां पर क्या है, सावन। तो सावन किसमें गया, तद्भव में, और श्रावण किसमें गया, तत्सम में। तो ऐसे आप लोगों को क्या करना है, इनको पहचानना है। अब देखो मैंने आपके सामने क्या लिखा, एक तरफ लिखा, ध्यान से सुनिएगा, मैंने एक तरफ लिखा आपके सामने कंधा, कंधा, और एक तरफ मैंने लिखा आपके सामने स्कंध, स्कंध। अब मुझे बताओ, अगर आपसे कोई कहा जाए कि इनमें से तत्सम शब्द कौन सा है और तद्भव शब्द कौन सा है, तो आप लोग बताइए किसे तत्सम बताएंगे और किसे तद्भव बताएंगे। आप सब लोगों को पता होना चाहिए कि स्कंद का मतलब भी क्या होता है, कंधा होता है। लेकिन यह शब्द किसका है, यह शब्द संस्कृत का है, पहली बात। अब दूसरी बात, आप लोग सोच रहे होंगे कि सर कंधा में तो अनुस्वार है और इसमें भी क्या है, अनुस्वार है, तो अनुस्वार शब्द तो तत्सम में आते हैं, लेकिन अगर ऐसे शब्द आ गए तो इसको कैसे पहचानेंगे। इन शब्दों में आप लोगों को पता है कि हम लोगों का वो नियम काम नहीं करेगा जिस नियम की मैंने आप लोगों से बात की थी। यहां पर हम लोगों को यह ध्यान देना होगा कि यह जो स्कंद है यह एक संस्कृत भाषा का शब्द, इसे कभी भी हिंदी में उपयोग में नहीं लिया जाता है। हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं, कंधा बोलते हैं। हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं, इसको कंधा बोलते हैं। और इसीलिए, इसीलिए स्कंद शब्द किसमें चला गया, तत्सम में चला गया, जबकि कंधा शब्द किसमें चला जाएगा, तद्भव में चला जाएगा। यहां आपको इस प्रकार की जानकारी होना अनिवार्य है। अगर आप लोग यहां पर सोचेंगे तो यहां पर आप लोगों का वो नियम काम नहीं करेगा। कौन सा वाला नियम, जो मैंने आपको पहले बताया था। अब आगे देखिए, आगे मैंने आपके सामने क्या लिखा, जैसे मैंने लिखा आपके सामने वाष्प, यहां क्या लिख दिया मैंने? वाष्प, और एक तरफ मैंने आपके सामने लिखा है भाप। अब देखो आप इन दोनों शब्दों को देखो, वाष्प और भाप, इन दोनों में से आप लोग किसे तत्सम में शामिल करेंगे और किसे तद्भव में शामिल करेंगे बताइए आप। तो यहां पर आप लोगों को पता है कि यहां पर हम लोगों का सर एक नियम काम कर रहा है। कौन सा वाला नियम काम कर रहा है कि हम लोगों को सर ये जो शय है ना, ये शय, ये वाला शय, ये इस बात की जानकारी दे रहा है कि ये जो शय है, ये शय पता है किसमें आता है? ये शय हमेशा हमेशा लगभग लगभग मैक्सिमम 99 शब्दों में तत्सम शब्दों के अंदर शामिल किया जाता है। ये ध्यान रखिएगा आप लोग, कौन सा शय? ये वाला शय। यहां पर आप जानते हैं वाष्प, वाष्प जो शब्द है उसका अगर तद्भव रूप देखोगे आप तो क्या बनेगा? भाप। क्या बनेगा? भाप। यह वाष्प शब्द भाप तद्भव रूप में जाना जाता है और इसी कारण से इस भाप को हम लोग हिंदी में, हिंदी में वाष्प के परिवर्तित रूप के अंतर्गत पढ़ते हैं। इसलिए इस शब्द को हम किसमें रखेंगे? इस शब्द को हम तद्भव रूप में रखेंगे, जबकि इसको किसमें रखेंगे? तत्सम रूप में रखेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण एग्जाम में कम से कम चार बार रिपीट हुआ है, इसलिए आप लोगों को इस सवाल को बहुत अच्छे से समझना है। अभी मैंने आपके सामने जितने भी सवाल लिखे हैं वो सब सवाल किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। अब देखिए आप, मैं आपके सामने क्या लिख रहा हूं। मैंने लिखा एक तरफ स्तंभ, क्या लिख दिया? स्तंभ, और यहां लिख दिया खंबा। यहां क्या लिख दिया? खंबा। अब आप लोग बताइए, मैंने आपके सामने एक तरफ लिख दिया स्तंभ और एक तरफ लिख दिया खंबा, तो आप लोग साफ देख रहे हैं कि सर यहां पर अनुस्वार आ रहा है, यहां पर भी अनुस्वार आ रहा है, तो हमारा नियम तो हो जाता है फेल। नियम तो हमारा क्या हो जाता है? फेल हो जाता है। लेकिन हम जानते हैं खंबा जो शब्द है, खंबा जो शब्द है वो किसका शब्द है? तद्भव का। अब क्यों है तद्भव का? क्योंकि यह सर हिंदी में प्रयुक्त होता है, न कि संस्कृत में। संस्कृत में खंबे को क्या बोलते हैं? स्तंभ बोलते हैं। संस्कृत में खंबे को क्या बोलते हैं? स्तंभ बोलते हैं। ये आपको ध्यान में रखना है। अगर ये आपको ध्यान में रहेगा तो आप अच्छे से इसको कर पाओगे। अब देखिए, अब मैं आपके सामने क्या लिख रहा हूं, मैंने लिखा आपके सामने कंकण, मैंने आपके सामने क्या लिखा? कंकण, और इसी का एक रूप होता है कंगन। इसी का एक रूप क्या होता है? कंगन। यह शब्द भी लगभग लगभग कई बार एग्जामों में पूछा गया है। कंकण और कंगन में से कौन सा शब्द हमारा तत्सम होगा और कौन सा तद्भव होगा? तो आप लोग देखिए, यहां पर भी हमारा नियम फेल हो जाता है कि यहां भी अनुस्वार है, यहां भी अनुस्वार है, दोनों जगह अनुस्वार टकराने के कारण से नियम तो हमारा हट जाता है। फिर हम लोग किस पर चलेंगे? फिर हम लोग उसी बात पर चलेंगे कि संस्कृत भाषा का शब्द कौन सा और हिंदी भाषा का शब्द कौन सा है। तो ध्यान रखिएगा साथियों कि ये वाला जो ण है, और ये वाला जो नए है, ये नए आप लोगों को 99% किसमें मिलेगा? संस्कृत में। किसमें? संस्कृत में, अर्थात तत्सम शब्दों में। किसमें मिलेगा? तत्सम शब्दों में। और ये वाला जो नए है ये आपको मिलेगा तद्भव शब्दों में। तो यहां भी आप लोग एक नियम बना सकते हैं कि जो अणे है, इस अणे का प्रयोग किसमें होता है? तत्सम में होता है, जबकि उस नए का प्रयोग किसमें होता है? तद्भव में होता है। आप लोग इसे भी अच्छे से ध्यान में रख सकते हैं, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको एक बताया था उदाहरण, श्रावण, श्रावण, श्रावण में और सावन में। तो आप लोगों ने इस नियम को बहुत अच्छे से जान लिया था कि यहां पर तो स्टार्टिंग में हमें श्रेय मिल गया था, लेकिन यहां पर एक नियम और काम कर रहा था, कौन सा? नए वाला, कि यहां पर नया, यहां पर नया आ रहा है, तो इस नए के और इस नए के होने के कारण से भी हम लोगों का नियम कंप्लीट हो रहा था, अच्छे से समझ में आ रहा था। तो आप लोगों को ध्यान में रखना है, क्या ध्यान में रखना है कि नए ये वाला आता है किसमें? तद्भव में। किसमें आता है? तद्भव में। और ये वाला नए लगभग लगभग 99% एग्जाम्पल, एग्जाम्पलों में किसमें आता है? तत्सम में। किसमें आता है? तत्सम में। तो ये आपको जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, इसे आप लोग याद रखेंगे। क्यों याद रखेंगे? क्योंकि ये जानकारी आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है। बात समझ में आ गई यहां तक? किसी प्रकार कोई दिक्कत? ओके। अब आगे देखिए, अब आगे मैं आपको क्या बता रहा हूं कि यहां पर जो आप लोगों के सामने नए नए नियम आपको देखने को मिल रहे हैं, वो सारे के सारे नियम आपको किसी न किसी प्रकार से काम आएंगे। अब मैंने लिखा आपके सामने, देखो क्या, यहां मैंने लिख दिया आपके सामने विवाह। मैं आपके सामने कुछ शब्द लिख रहा हूं। यहां मैंने क्या लिखा है? विवाह, विवाह। और यहां मैंने लिख दिया आपके सामने ब्याह। क्या लिख दिया? ब्याह। यहां लिखा है विवाह और यहां लिखा है ब्याह। अब आगे देखो, एक तरफ मैंने लिख दिया यहां पर नृत्य, नृत्य, और एक तरफ लिख दिया मैंने नाच। यहां पर क्या लिख दिया? नाच। जो शब्द लिखता जा रहा हूं उन्हें आप लोग भी कॉपी में लिख सकते हैं। एक तरफ लिख दिया मैंने पत्र और एक तरफ लिख दिया मैंने पत्ता, पत्ता, पत्ता। क्या लिख दिया? पत्ता। लिख लीजिए आप लोग भी चाहो तो। एक तरफ मैंने लिख दिया क्या? दधी, दधी, और एक तरफ मैंने लिख दिया दही, दही। ये शब्द आप लिखिए। चार आठ शब्द मैंने आपके इस पर कॉपी, ब्लैक बोर्ड पर यहां पर सामने लिख दिया है। फिर मैंने लिखा आपके सामने क्या? गोधूम, गोधूम, और यहां लिखा है गेहूं। यहां क्या लिखा है? गेहूं। अब देखो आप, मैंने आपके सामने कुछ शब्द लिखे हैं, गोधूम और गेहूं। अब आप लोगों को यहां पर क्या पहचानना है कि तत्सम और तद्भव रूप को हम कैसे पहचानेंगे अगर ये शब्द आ गए तो। मैंने आपसे कहा इनमें से आप लोगों को तत्सम और तद्भव शब्दों में आपको क्या करना है, लिखना है शब्दों को कि कौन सा शब्द तद्भव है और कौन सा शब्द कैसा है, तत्सम है, ये आपको बताना है इसमें। तो आप लोग कैसे बताएंगे? आप लोग सब जानते हैं कि सबसे पहले हम देखेंगे हमारा नियम कोई मिल रहा है क्या।
तो विवाह में मैंने आपको एक नियम बताया था कि वे जो ये वाला होता है ये हमेशा किसमें आता है, तत्सम में आता है। जबकि दूसरा वाला जो ये वे है बकरी वाला, ये वे किसमें आता है, तद्भव में आता है। तो यहाँ पर तो हम लोगों का नियम काम कर ही गया, इसलिए यहाँ पर पहला वाला तो किसमें आ गया, किसमें आ गया, ये तत्सम में आ गया, और दूसरा वाला किसमें आ गया, तद्भव में आ गया, क्योंकि यहाँ हमारा वे और बे वाला नियम लग गया। कौन सा नियम लग गया, वे और वे वाला। दूसरा उदाहरण देखेंगे हम, नृत्य, नृत्य और नाच। तो यहाँ पर भी आप देखो, यहाँ क्या दिखाई दे रहा है आपको, नीचे निरी दिखाई दे रहा है, और मैंने आपको बताया था री हमेशा किसमें आता है, तत्सम में आता है। री हमेशा किसमें आता है, तत्सम में आता है। तो यहाँ भी हमारा क्लियर हो गया, कौन सा री वाला नियम आ गया यहाँ पर, यहाँ पर कौन सा नियम आ गया, री वाला आ गया। और यहाँ पर नाच है, तो ये हमारा किसमें चला जाएगा, ये हमारा तद्भव में चला जाएगा, जबकि ये वाला किसमें चला जाएगा हमारा, ये वाला चला जाएगा तत्सम में। यहाँ पर री वाला नियम लग गया, कोई दिक्कत नहीं आई। नेक्स्ट इधर देखो पत्र, यहां पर क्या लिखा हुआ है, पत्र। सबको पता है कि यहां पर सर ने हमको एक नियम बता रखा है कि जो त्रय है, जो ज्ञेय है, जो श्रेय है, ठीक है, त्रय ज्ञेय श्रेय, आप लोगों के छह, ये आप लोगों के जो शब्द है चारों, ये किसमें आते हैं, ये हमेशा तत्सम में आते हैं। तो त्रय में तो आप लोगों को सोचना ही नहीं है, ये किसमें चला गया, तत्सम में। जबकि पत्ता, पत्ता किसमें चला गया, तद्भव में चला गया। किसमें चला गया, तद्भव में। अब यहां पर दधी और दही, यहां पर देखो आप क्या नियम लगाओगे। यहां पर आप लोगों के सामने नियम नहीं है, यहां पर आप लोगों को एक ही नियम ध्यान में रखना है। क्या नियम ध्यान में रखना है कि जो ये ध वाला शब्द है, ध वाला, ध, इस ध का प्रयोग 99% आपको पता रखना है कि तत्सम शब्दों में होता है। आप लोगों को बहुत सहयोग मिलेगा इसको समझने में। तत्सम शब्दों में लगभग लगभग कई प्रकार के ऐसे शब्द हैं जिसमें यहां पर आपको तत्सम रूप ही इस ध में दिखाई देगा। जबकि आप लोगों को क्या ध्यान में रखना है कि जो है शब्द है ये तो दोनों में ही लगभग लगभग खूब चलता है, तत्सम में भी और तद्भव में भी। इसलिए यहां पर ध इंडिकेट कर रहा है, किस बात का ध इंडिकेट कर रहा है कि जो ध शब्द है, ध वर्ण है, वो तत्सम शब्द के अंतर्गत ज्यादा ज्यादा प्रयुक्त होता है। तो आप लोगों को एक नियम और मिल गया, कौन सा, ध वर्ण। ध वर्ण यहां पर आपको दिखाई दे, वहां पर लगभग लगभग 99% वर्णों के अंतर्गत आपको क्या दिखाई देगा, तत्सम शब्द। तो यह हमारा किसमें आ गया, तत्सम में, और दही हमारा किसमें चला जाएगा, तद्भव। आपको पता है हम हिंदी में दही बोलते हैं, नहीं कि दधी। आपने कोई बोला है कि दधी? नहीं, आप हमेशा दही प्रयोग में लाते हो। तो आप लोगों को पता है दही शब्द क्या हो जाएगा, इसका तत्सम रूप हो जाएगा।
दही शब्द इसका क्या हो जाएगा, इसका तत्सम रूप हो जाएगा, सॉरी तद्भव रूप हो जाएगा, जबकि दधि शब्द क्या हो जाएगा, इसका तत्सम रूप हो जाएगा। फिर देखो गोधूम और गेहूँ। अब गोधूम और गेहूँ में तो दो नियम मिल रहे हैं आपके, गोधूम और गेहूँ में आपके दो नियम मिल रहे हैं। दो नियम कौन से मिल रहे हैं, एक तो अनुनासिक वाला, ये अगर आपको अनुनासिक दिख जाए तो ऑटोमेटिकली वो तद्भव में चला जाएगा, और दूसरा आपको ध, अगर आपको ध दिखाई देगा तो वो किसमें चला जाएगा, तत्सम में चला जाएगा। तो यहाँ पर भी आप लोगों का ये नियम मिला है, नहीं मिला है? बिल्कुल मिला है। तो आप लोगों के सामने जो ये नियम रखे हैं, इन नियमों के आधार पर आप लोग तत्सम तद्भव शब्दों को पहचानना काफी हद तक सीख चुके हो। अब आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और ज्यादा से ज्यादा समझना पड़ेगा। अब देखो वैसे तो इसका नियम क्या कहता है, इसका नियम एक ही बात कहता है तत्सम तद्भव शब्दों का, कि तत्सम शब्द संस्कृत के शब्द होते हैं और उन्हें आपको याद करना पड़ेगा। तद्भव शब्द हिंदी के होते हैं जिन्हें आपको याद करना पड़ेगा। लेकिन कुछ नियम जो बनते हैं उन नियमों के आधार पर हमने तत्सम और तद्भव शब्दों को बहुत अच्छे से समझ लिया, जिसमें आप लोगों को पता है मैंने आपके सामने एक तो ये वे और वे वाला, एक तो वे और वे वाला, दूसरा आपके सामने क्षय, त्रय, ज्ञ और श्रेय वाला, ये नियम बताया है। तीसरा अभी आपको बताया था ये णय, फिर आपको बताया था मैंने अनुनास, अनुस्वार, अनुस्वार और इधर ने और इधर अनुनासिक, इधर अनुनासिक। फिर आपको अभी भी बताया मैंने धे, कौन सा नियम बताया है, धे, ठीक है। ये जितने भी नियम मैंने आपको कल से आज तक लिखाए हैं, ये सारे के सारे नियम आपको याद होने चाहिए कि ये अगर आपको दिखाई दे कहीं भी तो वो तत्सम है, जबकि ये आपको कहीं भी दिखाई दे तो वो क्या है, तद्भव है। अगर आप लोग इन नियमों को याद रख सकते हैं तो आप लोगों को बहुत ही ज्यादा एग्जाम में फायदा होने वाला है। एक नियम और था, कौन सा नियम था आप सबको पता है, शे वाला, से यहाँ पे आता है और से यहाँ पे आता है। तो आप लोग इन नियमों को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा जिससे कि आप लोगों को एग्जाम में थोड़ी आसानी हो जाए सवालों को समझने में। आगे देखिएगा आप, अब आगे क्या देखना है आपको, मैंने अभी आपके सामने तत्सम तद्भव शब्दों के जो एग्जाम में पूछे हुए प्रश्न है वो हल कराए हैं और उन्हें आप लोगों ने बहुत अच्छे से हल भी किया है और समझा भी है। अब आप लोगों के सामने पता है कि जो व्युत्पत्ति के आधार पर शब्दों का तीसरा प्रकार है वो है हमारे देशज शब्द। कौन से है? देशज शब्द। अब मैंने आपको देशज शब्द की परिभाषा बहुत अच्छे से बना रखी है। वे शब्द जिन्हें किसी क्षेत्र में बार-बार प्रयोग में लाए जाने से उन्हें क्या कर दिया गया है, उन्हें शब्द के रूप में प्रयोग किया जाने लगा है, उन्हीं शब्दों को क्या कहते हैं, देशज शब्द कहते हैं। अब देशज शब्द आपको पता है कि हर देश के अंदर अलग-अलग प्रकार के बोले जाते हैं। कोई अपनी गणन से बन जाते शब्द, कोई तो कैसे बन जाते हैं अपनी गणन से, कोई जातियों के आधार पर शब्द जन्म ले लेते हैं, कोई ध्वनि के आधार पर शब्द जन्म ले लेते हैं। तो आपको सबसे पहले क्या बात ध्यान में रखनी है कि किसी भी भाषा में प्रयुक्त होने वाले ऐसे क्षेत्रीय शब्द जिनके स्रोत का आधार या तो क्या रहा हो, भाषा व्यवहार रहा हो, या उसका आधार किसी को पता नहीं हो। आपको सबसे पहले भाषा व्यवहार, भाषा व्यवहार जो शब्द है ये आपको याद में रखना है कि जिस शब्द का आधार भाषागत व्यवहार रहा हो, कि हम व्यवहार में जिस भाषा को लेके आते हैं वो भाषा व्यवहार ही किन शब्दों को जन्म देते हैं, देशज शब्दों को जन्म देते हैं। ये मैं आपको परिभाषा की क्लास में लिखवा चुका था, आज आपको एक नए शब्द से और इसकी पहचान दे दी है। अब देखो आपको पता है कि जैसे मैंने कहा आपसे परात, मैंने क्या बोला, परात। अब ये जो शब्द है परात, ये बताओ आप लोग कि ये तत्सम है या तद्भव है? ना तो ये शब्द तत्सम है ना तद्भव है। यह एक क्षेत्रीय भाषा में भाषागत व्यवहार के रूप में प्रयोग लिए जाने के कारण से इसे क्या कहा गया है, परात। आप सब जानते हैं इस तरीके से एक परात की हम लोग क्या करते हैं, कई तरह के अपने खाद्य सामग्री पानी भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। तो वो जो परात है वो शब्द कैसा हुआ, देशज शब्द हुआ। क्यों हुआ ये आपको पता चली गया कि परात जो शब्द है यह हम लोगों ने क्षेत्र में बार बार प्रयोग में लाए जाने के कारण से इसे भाषा के अंतर्गत क्या कर लिया है, शामिल कर लिया है। अब जैसे आपने देखा होगा कि हम लोग कई बार बोलते हैं झोंपड़ी, क्या बोलते हैं, झोंपड़ी। अब ये झोंपड़ी शब्द है, अब आप सबको पता है कि झोंपड़ी जब हम लोगों ने हमारे अस्थायी रूप से रहने के लिए जब ठिकाने बनाए तो उन ठिकानों को ना तो हम मकान कह सके, ना महल कह सके, ना घर कह सके, उनको हम क्या कहने लगे, झोंपड़ी। जबकि हम लोग, आपको पता है एक शब्द है घर, क्या घर, और एक शब्द है गृह, एक शब्द क्या है, गृह। तो आप सबको पता है गृह जो शब्द है ये किसमें आता है, तत्सम रूप में आता है। किसमें आता है, तत्सम रूप में आता है। जबकि घर शब्द किसके अंतर्गत आता है, तद्भव रूप के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत आता है, तद्भव रूप के अंतर्गत आता है। तो अब यहां पर जो झोंपड़ी है वो ना तो है और ना ही घर है, वो क्या है, वो आप सबको पता है एक अलग ही क्षेत्र के अंतर्गत बार बार प्रयोग में या भाषा व्यवहार में लाए जाने के कारण से इसको क्या किया गया है, गढ़ा गया है। तो यह शब्द कौन सा हो जाएगा, झोंपड़ी। आपके समझ में आ चुके होंगे कि अब आप लोग बैठ गया होगा आपके दिमाग में कि कैसे हम लोग देशज शब्दों को चुनेंगे। अब देखो हम लोग कैसे कैसे शब्दों को चुनते हैं इसके अंतर्गत। जैसे हमने बोला, मैंने बोला जैसे देखो मैंने क्या बोला, ऊट पटांग। मैंने क्या बोल दिया, ऊट पटांग। हम लोग कहते हैं ना कभी कभार कि यार तू ऊट पटांग हरकत मत किया कर, ऊट पटांग। तो ऊट पटांग जो शब्द है, एक बताओ मुझे कि ये लोग हम लोग व्यवहार में लाए तभी तो इसको जन्म मिले इस शब्द को। अब भाषागत व्यवहार में होने के कारण से इस शब्द को हम लोग क्या कहने लगे, ऊट पटांग। और आज हम लोग इसका प्रयोग जब भी कोई गलत बात हमें लगती है, जब भी कोई बात हमारे मन को नहीं भाती है, तो हम उस बात के लिए किस शब्द का प्रयोग करते हैं, ऊट पटांग शब्द का प्रयोग करते हैं।
अभी मैं आपके सामने एक शब्द लिख रहा हूं दूसरा, मैंने बोला
खर्राटा। क्या बोला, खर्राटा।
अब आप लोग जानते हो खर्राटा, यह शब्द भी क्या है? यह शब्द भी एक देशज है। क्यों है? क्योंकि हम सबको पता है कि सर खर्राटा जो शब्द है यह है जब हम लोग सो जाते हैं और सोने के बाद जब हमारी श्वास लेते हुए हमारे उच्चारण ध्वनि बाहर निकलती है तो उस उच्चारण ध्वनि को हमारे गांवों के अंतर्गत किस शब्द से विभूषित किया गया है? खर्राटा। किस शब्द से विभूषित किया गया है? खर्राटा। तो ये हमने करे हैं, इनको हमने जन्म दिया इन शब्दों को। जैसे मैंने बोला आपके सामने, क्या बोला? चाट, चुटकी, ठटेरा। मैंने आपसे बोला चाट, चुटकी, चुटकी बोलते हैं ना हम लोग, चुटकी बजाई है मैंने अभी, चुटकी, ठठेरा, ठठेरा। ये जो शब्द है ये पूछे हुए भी एग्जाम में और आपको याद भी रखने हैं। ये सारे शब्द कैसे हैं साथियों? ये सारे शब्द देशज है जिन्हें क्षेत्र के अंतर्गत, किसी क्षेत्र के अंतर्गत भाषागत व्यवहार के आधार पर क्या किया गया है? गढ़ा गया है। तो इन सभी शब्दों को आपको याद रखना है। ऊट पटांग, खर्राटा, चाट, चुटकी, इस प्रकार के शब्द, ठीक है। अब आप लोग इनको कैसे याद रखोगे ये आप लोग चुके हो। अब मैंने जैसे आपके सामने एक शब्द लिखा, देखो अब आप इसको ध्यान से समझिएगा जो मैं आपके सामने शब्द लिख रहा हूं ध्वनि के आधार पर। मैंने क्या लिखा है, जैसे खिलखिलाना, खिलखिलाना। अब इस शब्द का प्रयोग हम कब करते हैं? जब कोई हंसता है। अब इस शब्द का प्रयोग कैसे करते हैं? अरे ज्यादा क्यों खिलखिला रहा है, ज्यादा क्यों खिलखिला रहा है। खिलखिलाना यह शब्द है, इसको हमने भाषागत व्यवहार में लाए जाने के कारण से इसको जन्म दिया है और यह ध्वनि के आधार पर है। मैंने कहा जैसे कुल बुलाना, अपन कहते हैं ना कुल बुला क्यों रहा है, कुल बुलाना बोलते नहीं बोलते ऐसे कुल बुलाना। तो कुल बुलाना किसको बोलते हैं हम लोग? जब हम लोगों को क्या लगता है कि कोई व्यक्ति किसी प्रकार का कुछ शोर तो कर रहा है लेकिन उसकी आवाज हम तक स्पष्ट रूप से नहीं आ रही है। हमने बोला चीचाहट, चीचाहट, ज्यादा चीचाहट की तो पिट जाएगा, ऐसे बोलते हैं ना हम लोग, चीचाहट। तो ये शब्द भी क्या है, एक देशज शब्द है, एक गांवों में प्रयोग में लिए जाने वाला शब्द है चीचाहट। फिर हम लोग बोलते हैं तरह तरह के शब्द, जैसे टर टर, कौन बोलता है? मेंढक। अब इस मेंढक की ध्वनि को हम तत्सम में रखेंगे तद्भव में, ना तो इसको तत्सम में रख सकते हैं और ना इसको तद्भव में रख सकते हैं। यह एक क्षेत्रीय भाषा के अंतर्गत प्रयोग में लिए जाने के कारण से इस शब्द को किसमें लिखेंगे? शब्द के अंतर्गत लिखेंगे। तो आप लोगों को ये कुछ शब्द किसमें याद रखने हैं? देशज शब्दों के अंतर्गत याद रखने हैं। अब हम लोग बात करेंगे विदेशज शब्दों की। किसकी बात करेंगे हम? विदेशज शब्दों की, कि विदेशज शब्द कौन से होते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, जिस देश के शब्द अपने देश के अलावा किसी अन्य देश में जब प्रयोग में लिए जाते हैं, जिस देश के शब्द अपने देश के अलावा किसी अन्य देश के अंदर जब प्रयोग में लिए जाते हैं तो वो शब्द क्या हो जाते हैं? विदेशी शब्द हो जाते हैं। जैसे मैंने कहा आपसे क्या, चिड़िया, मैंने क्या बोला आपके सामने? चिड़िया, चिड़िया। फिर मैंने आपके सामने बोल दिया बम। अब ये शब्द आप प्रयोग में लाते हो लाते हो, चिड़िया बम। बम आप जानते हो, चिड़िया आप जानते हो, बम किसे कहते हैं और चिड़िया किसे कहते हैं, सब जानते हो आप लोग, ठीक है। अब आप लोग जानते हो ड्रिल, एक शब्द होता है ड्रिल।
ड्रिल, ये अब ये आपको पता है कि ये किस भाषा के शब्द है। हम लोग बोलते हैं तो खूब है इसको हमारी हिंदी भाषा में भी खूब बोलते हैं ना हम, चिड़िया, चिड़िया उड़ रही है, बम, बम फट गया, ड्रिल, ड्रिल कर दिया दीवार में, बोलते नहीं बोलते। तो अब ये जो शब्द है ना, ये आपको पता है किस भाषा से लिए गए हैं? ये लिए गए हैं डच भाषा से। किससे लिए गए हैं? डच। अब डच क्या है? डच एक आप लोगों को पता है कि यह एक ऐसा देश है जिस देश के शब्दों को हम लोग यहां पर यूज कर सकते हैं भारत में। तो डच देश के शब्दों को हम लोग भारत में यूज करते हैं, किस किस को? चिड़िया को, बम को, ड्रिल को। लेकिन हमें पता ही नहीं है, क्योंकि हमें तो क्या लगता है कि चिड़िया हिंदी का शब्द है, बम शब्द हिंदी का है, ड्रिल शब्द किसका है? हिंदी का है, हमें ऐसा लगता है। अभी मैं आपके सामने बोलता हूं टैक्स, मैंने क्या बोला? टैक्स, टैक्स। मैंने बोला डॉक्टर, डॉक्टर। अब आप सबको पता है ये टैक्स, डॉक्टर, कॉलेज, कॉलेज, ये जो तीनों शब्द, ये बताओ ये हमारी हिंदी भाषा के अंदर है? नहीं, ये सर हमारे भारत देश के नहीं है। ये कहां के है? ये बाहर के शब्द है। ये भारत देश के शब्द नहीं है, ये अंग्रेजी भाषा के शब्द है। किसके शब्द है? अंग्रेजी भाषा के। अब अंग्रेजी भाषा के शब्दों को हम लोग हिंदी भाषा में उपयोग में लाते हैं और हमारे भारत देश के अंदर उपयोग में लाते हैं। तो ये टैक्स, डॉक्टर, ये कॉलेज, ये अगर तीनों शब्द आप लोगों को एग्जाम में दिए जाए तो आप लोग इन्हें क्या बताएंगे? विदेशी शब्द बताएंगे, तत्सम बताएंगे या तद्भव बताएंगे या देशज बताएंगे। तो सीधी सी बात है, किस शब्द के अंतर्गत आएंगे कि वे शब्द जिन्हें हम लोग अन्य देश के शब्द होने के बावजूद भी हमारे देश में उपयोग में लाते हैं, वो सारे के सारे शब्द क्या कहलाते हैं? विदेशी शब्द कहलाते हैं। अब मैंने आपके सामने एक शब्द लिखा जैसे रिक्शा। अब यहां पर आप लोग इस शब्द को देखो, रिक्शा, खूब आप लोग इसका उपयोग करते हो रिक्शा शब्द का, कि रिक्शा शब्द जो है वो किस भाषा का शब्द है। अब आप लोगों को सबसे पहले इस चीज में यह ध्यान देना होता है कि रिक्शा शब्द तो सर हम लोग रेगुलर यूज करते हैं। अब आप लोग रेगुलर उपयोग में इस शब्द को लेकर के आते हो, इसलिए आप लोगों ने कभी ध्यान ही नहीं दिया किस भाषा का शब्द है। यह है हमारे जापानी भाषा का शब्द। कैसी भाषा का शब्द है ये? जापानी भाषा का। अब जापान में बोले, बोले जाने वाली जो जापानी भाषा है, उस भाषा का प्रयोग हम भारत देश में करेंगे तो आप लोग समझ सकते हैं कि उस शब्द को तो हम विदेशी शब्दों में ही गिनेंगे। लेकिन रिक्शा शब्द हमें तो क्या लगता है कि सर हम तो खुद ही रिक्शा शब्द का उपयोग करते हैं, हम तो स्वयं ही शब्द को बार बार में बोलते हैं। तो जिस शब्द को हम बार बार में बोलते हैं वो जरूरी नहीं है हमारे देश का है, वो अन्य देश का भी हो सकता है। इसलिए आप लोगों को उन शब्दों को पहचानना आना चाहिए। अगर आप लोग उनको नहीं पहचानोगे तो आप लोग उनको हल नहीं कर पाओगे। अब जैसे मैंने लिखा चाय, आप लोग बोलते हो ना चाय पत्ती, तो चाय शब्द पता है आपको किस भाषा का है? ये चाय है आपकी चीनी भाषा का शब्द, चीनी जो चीन में बोली जाती है ना, उस चीनी भाषा का शब्द है ये चाय। अब चाय चीनी, इसको तो आप याद रख सकते हो बहुत अच्छे से। अब आपके सामने जैसे मैं लिख दिया तूफान, मैंने क्या लिख दिया? तूफान। देखो तूफान, मैंने लिख दिया पटाखा, मैंने क्या लिख दिया? पटाखा।
ये जो शब्द है, ये तीनों शब्द आपके किसमें आएँगे भाई? ये तीनों शब्द आपके आएँगे चीनी में, जो कि चाइनीज़ चाइनीज़ देश के क्या है, शब्द है। अब आप लोगों को पहचान में आ गए होंगे। मैंने बोला देखो अनार, अनार, मैंने बोला अमरूद। अब ये दोनों फल है, दोनों क्या है, फल है। लेकिन ये दोनों फल आपको पता है किस भाषा के अंदर आते हैं? ये आते हैं अरबी भाषा के अंतर्गत। किसके अंदर आते हैं? अरबी भाषा के अंतर्गत। तो आप लोगों को इन शब्दों पता होना चाहिए कि जिन शब्दों को हम हमारे देश में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हमारे देश के वो शब्द नहीं है, वो सारे के सारे, सॉरी, ये अनार और अमरूद जो शब्द है, अनार अमरूद, ये दोनों फारसी भाषा के शब्द है। किसके है ये? फारसी भाषा के है। ये आपको ध्यान में रखना है। ये किस भाषा के शब्द है? ये फारसी भाषा के। कौन कौन से? अनार और अमरूद। जैसे मैंने बोला अचार, अचार, अचार आपको पता है किसका है? अचार है पुर्तगाली। कैसा है? पुर्तगाली शब्द है, पुर्तगाली, पुर्तगाल में पुर्तगाली शब्द है ये अचार। बहुत बार पूछा हुआ है एग्ज़ाम में, अचार किस भाषा का शब्द है? पुर्तगाली। अब आपसे ये देशों के नाम नहीं पूछे जाएँगे, आपसे केवल ये पूछे जाएँगे कि जो शब्द विदेशज है वो शब्द कौन कौन से है विदेशज। अब आप लोगों को या तो ये समझ में आना चाहिए कि चार शब्दों में से आपको तीन शब्द अलग करना आना चाहिए, और या फिर इन सभी देशों के शब्दों के नाम आपको याद होने चाहिए। अगर आपको याद नहीं है तो आप लोग कंफ्यूज जाएँगे। अभी जैसे एक शब्द और है, मैं आपके सामने कहता हूँ जो एग्ज़ाम में पूछा हुआ, आलू। आलू ध्यान रखिएगा, आलू जो शब्द है वो पुर्तगाली शब्द है। ये बहुत बार में पूछा गया है, आलू जो शब्द है वो कैसा है? पुर्तगाली शब्द है। ये आपको इंपॉर्टेंट शब्द है, इसको आपको याद रखना है। तो अभी मैंने आपके सामने जो विदेशी शब्दों का प्रयोग किया है वो सारे शब्द आपको याद होने चाहिए। अब आप लोग देखिएगा कि जो शब्द, जो शब्द आपको पता है कि उर्दू के होते हैं, जो शब्द कैसे होते हैं? उर्दू के। मैंने बोला क्या? मैंने बोला अब्दुल्ला। क्या बोला? अब्दुल्ला, अब्दुल्ला। तो अब्दुल्ला जो शब्द है ये आपको पता है एक उर्दू का शब्द है। कैसा शब्द है? उर्दू। लेकिन यह है अरब देश में बोले जाने वाला अरबी भाषा का शब्द है। किसका शब्द है? अरबी भाषा का, अब्दुल्ला। तो आप ध्यान रखिएगा, जैसे मैंने बोला अव्वल, क्या बोला? अव्वल, अव्वल, ये भी हमारा अरबी भाषा का है। मैंने बोला अल्लाह, अल्लाह, ये भी कैसा है? अरबी भाषा का शब्द है। अरबी भाषा आप लोगों को इस तरीके से पहचाननी है कि जिन शब्दों में उर्दू जैसे शब्दों का आप लोगों को उच्चारण लगता है वो सारे के सारे शब्द किसमें आते हैं? अरबी भाषा के अंदर आते हैं। जैसे आप लोगों के सामने एक शब्द तो हमेशा ही यूज़ होता रहता है, अदालत। अदालत, आप लोग इस शब्द को खूब पढ़ते हो हमारी किताबों में कि इस शब्द के बारे में अगर आप लोगों से प्रश्न पूछा जाए कि अदालत शब्द किस के अंतर्गत आएगा तत्सम तद्भव देशज विदेशज। तो ध्यान रखिएगा ये एक अरबी भाषा का शब्द है अदालत, जो कि हम लोगों को इसी भाषा के अंतर्गत इसको सही करना होगा। इस तरीके से हम लोगों का जो ये प्रकरण है तत्सम तद्भव देशज विदेशज शब्दों को लेकर के जो व्युत्पत्ति के आधार पर शब्द के प्रकार है वो सारे शब्द के प्रकार मैंने आपको कंप्लीट करा दिए हैं और आप लोगों ने अच्छे से जान भी लिए हैं। अब आप लोगों को क्या करना है, इन सभी शब्दों पर सा एग्जाम्पलों पर सर्च करना है, तरह तरह की किताबें देखनी है और उन्हें ध्यान से समझना है। अगर कहीं भी दिक्कत आती है तो आप लोग उस समस्या को हमारे सामने रखिए, हम लोग उसका कोई ना कोई समाधान अवश्य ढूंढेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।